Welcome back students. Dear students, हमने class10th के कंट्रोल एंड coordination के चैप्टर्स को स्टार्ट किया है। इसके ऊपर हमने नंबर ऑफ द टॉपिक्स को डिस्कस किया है। अगर आपने उन टॉपिक्स को अभी तक स्टडी नहीं किया है, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में उन तमाम टॉपिक्स के लिंक है, आप उन टॉपिक्स को स्टडी कीजिए। और अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर करें, क्योंकि इस चैनल के ऊपर हम डिफरेंट तरह के वीडियोस आपके लिए अपलोड करते हैं। स्पेशली हम बायोलॉजी के ऊपर वीडियोस अपलोड करते हैं from 9th class up to the 12th class. उसके अलावा मोटिवेशनल वीडियोस, उसके अलावा एग्जाम रिलेटेड वीडियोस आपके लिए अपलोड करते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। आज का टॉपिक है coordination in plants. Dear students, previously हम coordination इन प्लांट के हवाले से एक टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं, लेकिन थोड़ा सा रह गया है, उसको अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पहली बात यह है कि coordination in plants क्या है। जिस तरह से एनिमल्स में है, जिस तरह से Human बीइंग में coordination है, Human बीइंग किसी भी स्टिमुलस के टुवर्ड रिस्पॉन्स शो करते हैं, उसी तरह से प्लांट्स में भी स्टिमुलस के टुवर्ड रिस्पॉन्स है, बट उतना क्विक नहीं है, उतना फास्ट नहीं है, because यहाँ पे कोई ब्रेन नहीं है, यहाँ पे कोई सेंस ऑर्गन्स नहीं है, लेकिन plants also show the response. कैसे कैसे प्लांट्स रिस्पॉन्स शो करते हैं उसको हम देखने की कोशिश करेंगे। तो प्लांट्स जो हैं रिस्पॉन्स जो शो करते हैं किसी पर्टिकुलर स्टिमुलस के टुवर्ड, चाहे वो स्टिमुलस लाइट हो, चाहे वो स्टिमुलस हीट हो, वाटर हो, टच हो, कुछ भी हो, उसको हम मूवमेंट्स कहते हैं। तो प्लांट्स में दो तरह की मूवमेंट्स होते हैं। एक तरह की मूवमेंट्स का नाम है Trophic movements, दूसरी तरह की मूवमेंट्स का नाम है Nastic movements. ये जो Trophic movements होते हैं उसमें क्या होता है, प्लांट क्या करता है, प्लांट या प्लांट का पार्ट उस पर्टिकुलर स्टिमुलस के टुवर्ड ग्रो करता है। यानी जहां से स्टिमुलस आया है या जो स्टिमुलस आया है उधर ही की तरफ प्लांट या प्लांट का कोई पार्ट उधर ही की तरफ ग्रो कर रहा है, बढ़ रहा है। तो उस तरह की मूवमेंट्स को हम Trophic movements कहते हैं या इनको हम डायरेक्शनल मूवमेंट्स भी कहते हैं। लेकिन उसके बरक्स Nastic मूवमेंट जो होते हैं ये नॉन डायरेक्शनल मूवमेंट्स हैं। यहां पर प्लांट या प्लांट का पार्ट ग्रोथ नहीं करेगा, लेकिन रिस्पॉन्स शो करता है, और रिस्पॉन्स बहुत शॉर्ट होगा और क्विक रिस्पॉन्स होगा और इमीडिएट रिस्पॉन्स होगा। इसलिए Nastic movements को non directional and induced movements कहते हैं। ये किसकी वजह से होती है? Due to the turgor changes within the cell. जो जो Trophic movements होते हैं ये Trophic movements डिफरेंट तरह की होती है। प्रीवियसली हमने इनको डिस्कस किया है। Trophic movements लाइट के रिस्पॉन्स पे जो मूवमेंट्स प्लांट शो करते हैं उनको कहते हैं फोटोट्रॉपिज्म।
ग्रेविटी के रिस्पॉन्स में geotropism, in the response of the touch it is known as thigmotropism, in response to the chemical it is known as chemotropism, and in response to the water it is known as hydrotropism. So अब हम बात करते हैं नेस्टिक मूवमेंट्स की। नेस्टिक मूवमेंट्स जनरली होती हैं दो तरह की, one is seismonastic, other is nastinastic movements. Seismonastic movements क्या होती हैं? वो movements, movements in response to the touch, in response to the touch, यानी अगर आप किसी प्लांट के साथ टच करते हो, हाथ लगाते हो, तो वो प्लांट कोई रिस्पॉन्स शो कर रहा है, उसको कहते हैं सिस्मोनेस्टिक मूवमेंट। बेस्ट एग्जांपल है टच मी नॉट प्लांट, या इसको हम मिमोसा प्लांट भी कहते हैं। मिमोसा प्लांट या आमतौर पे लोकली हम इसको चुई मुई प्लांट कहते हैं। जब आप इसको हाथ लगाओगे, इसके लीव्स के साथ हाथ लगाओगे या फ्लावर के साथ हाथ लगाओगे, तो इसके लीव्स या फ्लावर एकदम से क्लोज हो जाएंगे, एकदम से मुरझा जाएगा। जो ही आप पीछे हटाएंगे हाथ तो ये एकदम से बिल्कुल अपनी नॉर्मल पोजीशन पे होगा। तो ये कौन सी चेंज है? सिस्मोनेस्टिक मूवमेंट्स है, और ये इस मूवमेंट्स में टर्गर चेंजेस की वजह से ऐसा हो रहा है, और इसको हम कहते हैं थिग्मोनेस्टी, यानी in response toward the touch it is known as thigmonasty. So seismonastic movements जो है वो टच की वजह से होती हैं। दूसरी होती है नेस्टिनेस्टिक मूवमेंट्स जो है डायर्नल वेरिएशंस हैं, और ये फ्लावर और लीफ जो है वो रिस्पॉन्स शो करते हैं, लेकिन ये दो तरह की होती है, एक होती है फोटोनेस्टिक और दूसरी होती है थर्मोनेस्टिक। फोटोनेस्टिक में क्या होता है, प्लांट जो है रिस्पॉन्स शो करेगा in the presence of light. मान लीजिए कुछ ऐसे प्लांट्स हैं जो ही सूरज निकल जाता है, धूप निकलती है, उनके फ्लावर्स खिलते हैं, उनके लीव्स एकदम से खिल जाते हैं। और आपने देखे होंगे ऐसे प्लांट्स और डेनिलियन प्लांट्स जो हैं, ऐसे प्लांट्स हैं जिनमें जो ही अर्ली मॉर्निंग में सन निकल जाता है तो फ्लावर फूल खिल जाता है, फूल खिल जाता है, लीफ ओपन हो जाते हैं प्रॉपरली, लेकिन जो ही शाम को अंधेरा हो जाता है तो उनके लीव्स और उनके फ्लावर क्लोज हो जाते हैं। तो मोस्टली हम लोकल लैंग्वेज में उनको हम दिन की रानी कहते हैं। और वो कौन सी मूवमेंट शो करते हैं? फोटोनेस्टिक मूवमेंट। दूसरे होते हैं वो प्लांट्स थर्मोनेस्टिक मूवमेंट्स। ये प्लांट्स इनके लीव्स या इनके फ्लावर्स उस वक्त रिस्पॉन्स शो करते हैं, ये डिपेंड करता है टेम्परेचर के ऊपर। समटाइम टेम्परेचर हाई या लो होने की वजह से उनके लीव्स ओपन या क्लोज, फ्लावर ओपन या क्लोज हो जाता है। तो इस तरह से प्लांट्स जो हैं वो रिस्पॉन्स शो करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स तक पहुंचे और वो भी फायदा हासिल करें।